बुद्ध को लेकर पूछे गए सवाल के उत्तर में aniruddhacharya ji maharaj कहते हैं कि हमारे शास्त्रों में लिखा है कि वेद के विरुद्ध अगर कोई काम करता है, चाहे वह भगवान ही क्यों न हो, हम उसे भगवान का दर्जा नहीं देंगे। इसका मतलब ये हुआ कि ये भगवान उसी को बनाए हैं जो इनकी चमचागिरी किए हैं, जो इनकी गुलामी किए हैं, जो इनको श्रेष्ठ माने हैं, जो S C S T O B C पे इनके कहने पर जुर्म किए हैं, जो मनुस्मृति को माने हैं, जो अपने राज्य में मनुस्मृति के नियमों को लागू किए हैं, उसको ये अपने शास्त्रों में भगवान बना दिए हैं। इनके अनुसार बुद्ध भगवान के अवतार तो हैं, लेकिन बुद्ध को ये अवतार नहीं मानते, क्योंकि बुद्ध इनके शास्त्रों के अनुसार आचरण नहीं किए हैं। वैसे तो बुद्ध और इनके शास्त्रों के जन्म में जमीन आसमान का अंतर है, लेकिन फिर भी अगर ये बुद्ध की चर्चा करते हैं तो ये जानना जरूरी है कि बुद्ध का क्या विचार था। बुद्ध वास्तव में आत्मा, परमात्मा, ईश्वर, अल्लाह, God में विश्वास नहीं करते थे। ढकोसला, पाखंड, आडंबर में विश्वास नहीं करते थे। उनका सिद्धांत प्राकृतिक था, इंसानियत मानवता के हित में था, और यही वजह है कि बुद्ध के सिद्धांत पूरी दुनिया में फैले। दुनिया भर के देशों को बुद्ध का सिद्धांत तो अच्छा लगा, लेकिन उनके ही देश में पाखंडियों को बुद्ध का सिद्धांत अच्छा नहीं लगा। अनु-, aniruddhacharya ji maharaj की बातों से एक बात तो स्पष्ट हो गई है कि इनके शास्त्रों के जो भी भगवान हैं, उन भगवानों की रचना ये खुद किए हैं लोग। वीडियो का लिंक कमेंट में दे दूंगा, आप लोग भी देखिएगा कि इनके कहने का मतलब क्या है।